हलो फ्रेंड से रादिरादेश अश्रीकाल, असलाम अलेकूम, कैसे हो आप सभी, I hope सभी बहुत ही अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ, बस आप सभी की हैल्प के लिए एक कंटेंट के साथ में आप सभी के सामने में प्रेजेंट हुआ हूँ, एकली काफी सारे बच्छों की कमेंट की सर्ट टैली कोर्स क्या होता है, उसके बारे में आप मुझे बताएं, तो उसी कोर्स के बारे में आज मैं इस वीडियो में डिसकसन करने वाला हूँ, टैली कोर्स क्या है, कहां पर इसका यूज होता है, सर्टिफिकेट की क्या वैलू रहती है, और भी इससे काफी एकश़ली जो टैली कोर्स रहता है यह एक अकाउंटिंग कोर्स रहता है इस टैली कोर्स में हम लोग तीन फीचर सीखते हैं पहला दूतरा accounting टीसरा taxation inventory का मतलब होता है जहां पे सिर्फ stocks related आपको कोई transaction करने हो जैसे किसी quantity वाले products को sale करना जैसे fan rice sugar like this यह सब आपके inventory products होते हैं ऐसे transaction को आप tally में maintain करते हैं इसके बाद accounting transaction भी maintain करते हैं जिसमें आप सिर्फ पैसों से relation रखते हैं जैसे की पैसे deposit करना पैसे withdraw करना या किसी को transfer करना लाइक ठीक है और लास्ट जो ट्रंजेक्शन आता है वह होता है टैक्सेशन जिसमें सीखते हैं को ठीक है मतलब की basic course फ्री मन्स का होता है एडवांस पूर्स यह सिक्स मन्स का होता है टू टाइप्स के institute वाले कंड़क्ट कराते हैं अलग अलग ताइप से ठीक है तो यह सारा इसका मेडूल रहता है और बात करें certificate की तो जैसी आप इस course को complete कर लेते हैं institute वाला आपको एक certificate issue करके देता है वो certificate अगर online verified है verification उसको किसी website पर दिखाया गया है अच्छी website पर तभी वो certificate आपका कहीं job पे eligible रहता है otherwise वो नहीं रहता है तो ध्यान रहे जहां भी course करें verification के साथ ही में करें और according to me आपको six month का course करना चाहिए टैली में